Hello everyone, welcome to my YouTube channel Vidya Mandir. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, देन बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ठीक है। और हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो हमारा जो गोल है वो क्या है, net और jrf। अभी जो एग्ज़ाम होगा, जून का एग्ज़ाम होगा अभी, वो हमारा गोल है कि हमारा वो एग्ज़ाम क्लियर हो, ठीक है। और हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या है, तो हमारा सब्जेक्ट है geography साइंस, ठीक है। geography साइंस हमारा सब्जेक्ट है, ठीक है। तो हमारा जो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, क्या कह रहा है कि किस वर्ष में मैकिंडर ने अफ्रीका सहित विश्व द्वीप का सीमांकन किया। क्या कह रहा है कि किस वर्ष में मैकिंडर ने अफ्रीका सहित विश्व द्वीप का सीमांकन किया। In which year Mackinder again demarcated the world island including Africa. तो किस वर्ष में क्या था मैकिंडर ने अफ्रीका सहित विश्व द्वीप का सीमांकन, तो वो क्या था 1919 में, ठीक है। कब क्या था, 1919 में। और क्या नाम दिया था, तो नाम दिया था हर्टलैंड, ठीक है। 1919 में क्या था और नाम जो दिया गया था वो दिया गया था हर्टलैंड, हर्टलैंड नाम दिया गया था, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, match list first with list second. तो फर्स्ट लिस्ट में स्कॉलर्स दिए हुए हैं और जो सेकंड लिस्ट है उसमें दिया है ग्लोबल स्ट्रेटेजिक व्यूज़, ठीक है। जो फर्स्ट स्कॉलर्स है, स्कॉलर्स में दिया हुआ है, फर्स्ट है सेवर्स्की ए एन पी, सेकंड है मैकिंडर, थर्ड है स्पाइकमैन एन जे और फोर्थ है महान एटी, ठीक है। और जो ग्लोबल स्ट्रेटेजिक व्यूज़ है वो ए ए दिया हुआ है सी पावर, बी दिया हुआ है रिमलैंड थ्योरी, सी है एयर पावर और डी है लैंड पावर, ठीक है। ये है। तो हमें क्या करना है, इनका मैच करना है, ठीक है। किस स्कॉलर्स ने कौन सो आ, कौन सी ग्लोबल स्ट्रेटेजिक व्यूज़ बताया गया है, ठीक है। <clears throat> तो बताइए इसका करेक्ट क्या होगा कि किस स्कॉलर्स ने कौन सी स्ट्रेटेजिक बताई है। तो आप ध्यान से पहले इसको देख के फिर बताएं कि क्या होगा इसका। तो फर्स्ट क्या है, फर्स्ट है सर्वेस्की ए एन पी, तो इसका क्या होगा, तो इसका होगा सी एयर पावर, ठीक है। और जो सेकंड है मैकिंडर, तो मैकिंडर का कौन सा है, तो उसका आएगा डी लैंड पावर, ठीक है। और जो थर्ड है स्पाइकमैन, तो स्पाइकमैन स्पाइकमैन एन जे, ठीक है, स्पाइकमैन एन जे, तो इसका क्या आएगा, तो इसका आएगा रिमलैंड थ्योरी। और जो फोर्थ है महान एटी, तो उसका क्या होगा, तो उसका होगा ए यानी कि सी पावर, ठीक है। ये है सर्वेस के ए एन पी का क्या होगा, तो उसका होगा एयर पावर। मैकिंडर का क्या होगा, तो लैंड पावर। स्पाइकमैन एनजे का क्या है, तो वो है रिमलैंड थ्योरी। और जो महान एटी महान एटी है तो उसका क्या है, तो इसका सी पावर है, ठीक है। ध्यान रखना ये कौन से स्कॉलर्स ने कौन से स्ट्रेटेजिक व्यूज़ दिए थे, ग्लोबल स्ट्रेटेजिक व्यूज़ दिए थे, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। तो ये नोट कर लेना और ध्यान रखना। देन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट बात ये भी है कि आप जब भी कोई भी किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो या फिर किस कहीं से भी कोई भी क्लास ले रहे हो, चाहे ऑनलाइन ले रहे हो चाहे ऑफलाइन ले रहे हो, तो अपने साथ एक कॉपी और एक पेन हमेशा रखो, ठीक है। जैसे ही आप जैसे यूट्यूब पर भी आप क्लास देखते हो तो उससे पहले अपना एक कॉपी एक पेन हमेशा रखना चाहिए। और फिर जो भी आपको लगे कि हाँ भाई ये चीज़ हमने न्यू देखी है इसमें, इस क्लास में ये चीज़ हमने न्यू क्वेश्चन पढ़ा है, ये है ये, तो वो आप उसी टाइम नोट करें, ठीक है। ऐसे वीडियोस देखने से भी हमेशा ही चीज़ें दिमाग में नहीं रहती, ऐसा कभी नहीं होता। हमें वो चीज़ नोट करनी होती है और बार बार उसको देखना पड़ता है, बार बार उसको ध्यान देना पड़ता है, तब हमें वो चीज़ नोट याद रहती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या है, गणितीय भूगोल के संस्थापक किसे माना जाता है? Who are considered as the founder of mathematical geography. तो क्या बताना है, जो गणितीय भूगोल है, मैथमेटिकल geography है, उसके जो संस्थापक है, ठीक है, तो वो किसे माना जाता है? तो वो है थेल्स और एनाक्सिमेंडर। किसको माना जाता है गणितीय भूगोल के संस्थापक? तो वो थेल्स एंड एनाक्सिमेंडर को माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्या कह रहा है कि <clears throat> क्वेश्चन क्या है, सर्कल को 360 डिग्री में विभाजित करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? जो सर्कल है, ठीक है, सर्कल सर्कल को 360 डिग्री में विभाजित करने वाला पहला व्यक्ति जो है वो कौन था? Who was the first person to divide the circle into 360 degree. तो ये किसने किया था? जो सर्कल होता है उसको 360 में विभाजित करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो वो हिप्पोकर्स था, ठीक है, हिप्पोकर्स। तो हिप्पोकर्स जो था उसने ही सर्कल को 360 डिग्री में विभाजित करने वाला, उसको बांटने वाला 360 डिग्री में जो फर्स्ट पर्सन है वो हिप्पोकर्स था, ठीक है, याद रखना, नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब से मैं ये नहीं कहूँगी याद रखना, अब से कहूँगी नोट कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक भौगोलिक चिंतन की नींव किसने रखी? क्या कह रहा है, जो आधुनिक भौगोलिक है उसकी जो चिंतन की नींव है वो किसने रखी? Who laid the foundation of modern geographical thoughts. <clears throat> तो आधुनिक ज्योग्राफिकल आधुनिक भौगोलिक चिंतन की नींव किसने रखी? तो वो रखी हम्बोल्ट एंड रिटर ने। हम्बोल्ट और रिटर ने क्या रखा? आधुनिक भूगोल की जो नींव है वो रखी, ठीक है, मॉडर्न मॉडर्न ज्योग्राफिकल थॉट, ठीक है, तो इसको नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस भूगोलवेत्ता ने सामान्य बनाम विशेष भूगोल की नींव रखी? अभी क्या कह रहा है कि किस भूगोलवेत्ता ने सामान्य बनाम विशेष भूगोल की नींव रखी? Who among the following geographers laid down the foundation of dichotomy of general versus special geography. तो वो किसने रखी? सामान्य बनाम विशेष भूगोल की जो नींव है वो किस भूगोलवेत्ता ने रखी? तो वो है बर्न बर्नहार्ड वेरिनियस, ठीक है।
बर्नहार्ड वेर्नियस, नोट कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसने कहा कि इतिहास का भौगोलिक रूप से वर्णन किया जाता है और भूगोल का ऐतिहासिक रूप से वर्णन किया जाता है? ये एक सेंटेंस है जो किसी ज्योग्राफर ने दिया था। इतिहास का भौगोलिक रूप से वर्णन किया जाता है और भूगोल का ऐतिहासिक रूप से वर्णन किया जाता है, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस है ये बताना है किसने दिया था। Who among the following played, pleaded the history be treated geographically and geography be treated historically, ठीक है। क्या कह रहा है, जो इतिहास है उसका तो भौगोलिक रूप से वर्णन किया जाता है, भौगोलिक रूप से उसको समझाया जाता है इतिहास को, और जो भूगोल है यानी जो geography है उसको ऐतिहासिक रूप से यानी कि हिस्टोरिकल रूप से उसका वर्णन किया जाता है। तो ये किसने बोला था? तो ये हेरोडोटस ने कहा था ये, ठीक है। किसने कहा था? हेरोडोटस ने कहा था। क्या कहा था? इतिहास का भौगोलिक रूप से वर्णन किया जाता है, इतिहास का जो भौगोलिक रूप से वर्णन किया जाता है और जो भूगोल है उसका जो वर्णन है वो ऐतिहासिक रूप से किया जाता है, ठीक है। किसने कहा था? हेरोडोटस ने कहा था। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार है? क्या कह रहा है कि आ, कौन सा मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार है? Which one of the followings is the philosophical basis of quantitative revolution. तो ये किसने मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार दिया था? तो आधार है, सॉरी, मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार है तो क्या है? तो वो पॉजिटिविज्म है, यानी कि प्रत्यक्षवाद। जो प्रत्यक्षवाद है वो मात्रात्मक क्रांति का दार्शनिक आधार है, ठीक है, नोट कर लो। देन आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाँ जी, <clears throat> तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, यह कथन की मिस्र नील की न, नील नदी का उपग्रह है। क्या कह रहा है? मिस्र नील नदी का उपहार है, सॉरी, क्या कह रहा है? मिस्र नील नदी का उपहार है को कहा जाता है। यह कथन किसका है? The statement that Egypt is the gifted of the rivers Nile is attributed to, Egypt is the gift of the river Nile is attributed to, तो ये किसका है ये कथन? तो ये सेंटेंस जो है वो है हेरोडोटस का। हेरोडोटस ने ये सेंटेंस दिया था, ठीक है। क्या दिया था? मिस्र नील नदी का उपहार है। जो इजिप्ट है वो किसका गिफ्ट है? वो नील नदी का उपहार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित विद्वानों में से किसने टोलमी की पुस्तक में सुधार किया? क्या कह रहा है, जो टोलमी की पुस्तक है उसमें किसने सुधार किया था? टोलमी की पुस्तक में किसने सुधार किया था? Who among the following scholars made corrections to Ptolemy book.
तो टोलमी की जो बुक है उसमें किसने सुधार किया था? तो वो किया था अल इदरसी ने, ठीक है। अल इदरसी जो है उसने जो टोलमी की बुक है उसमें जो है करेक्शन किया था, उसमें सुधार किया था, ठीक है। तो आज की क्लास हम यही ख़त्म करते हैं। Thank you watching my video. अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक क्लिक करना ना भूलें, ठीक है।